सो हे फ्रेंड्स, आपने कभी ना कभी LED लाइट्स का इस्तेमाल किया होगा, तो आज हम इन्हीं LED लाइट्स का टेम्परेचर नापने वाले हैं। तो आज की वीडियो हम लोग वन what, zero point three watt और तीन वॉट की एलईडी, ये तीनों एलईडीज का टेम्परेचर नापने वाले हैं, हीट सिंक और विदाउट हीट सिंक दोनों के साथ। जो मैं वन वॉट की एलईडी ले रहा हूँ वो व्हाइट कलर में ग्लो करती है, 0.3 वॉट वाली आपकी ब्लू कलर में और तीन वॉट की आपकी आरजीबी एलईडी है, जिसमें तीनों कलर ही तीन वॉट के हैं। तो सबसे पहले हम लोग अपनी LED लाइट्स को तैयार कर लेते हैं हीट सिंक प्लेट के साथ जोड़कर, ताकि हम इसका टेम्परेचर नाप सकें। तो मैंने आपको हीट सिंक पेस्ट को हीट सिंक एल्यूमिनियम जो प्लेट है उसके ऊपर लगा दिया है। अब मैं इसके ऊपर LED लाइट को रखूंगा और दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव को सोल्डर कर दूंगा। इसी तरीके से आपको बाकी दो LED लाइट्स को भी हीट सिंक प्लेट के साथ कनेक्ट कर देना है। अब LED लाइट को ग्लो करने के लिए हमने एक ब्रेडबोर्ड में सिंपल सर्किट बना रखा है, जिसमें एक बैटरी, एक स्विच और दो क्लिप वायर्स हैं आपका LED लाइट जोड़ने के लिए। टेम्परेचर मेजर करने के लिए हम लोग डिजिटल थर्मोमीटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसके आगे से एक एल्यूमिनियम की रॉड लगी हुई है, जहां आपको टच करते ही आपका जो टेम्परेचर उस बॉडी के साथ कनेक्टेड होगा उसका आपका टेम्परेचर इस डिजिटल मीटर में शो करेगा, जो कि काफी एक्यूरेट शो करता है और इसका प्राइस लगभग हंड्रेड रुपीज ऑनलाइन आ जाता है। तो उस रॉड को और हम एल्यूमिनियम प्लेट को हम लोग डॉक्टर टेप की मदद से चिपका देंगे। उसके बाद क्लिप वायर्स को पॉजिटिव और नेगेटिव से कनेक्ट करेंगे और दूसरे वाले मोबाइल में एक टाइमर चला देंगे, जिससे कि हम लोग इसका टाइम भी नोट कर सके कि ये कितने देर में कितना टेम्परेचर बढ़ रहा है। तो सबसे पहले हम लोग zero point three watt blue colour की एलईडी को टेस्ट कर रहे हैं। आप इसकी ब्राइटनेस देख ही सकते हैं डार्क में कितनी है। और जो टेम्परेचर हम लोग थर्मोमीटर में सबसे पहले रखेंगे वो रखेंगे 24 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि वही हमारे रूम का भी टेम्परेचर है इस वक्त। एलईडी को पावर देने के लिए हम लोग सभी एलईडीज को एक जैसा वोल्टेज दे रहे हैं, 3.7 वोल्ट लिथियम बैटरी। और यहाँ आपको अपनी ब्लू वाली एलईडी तैयार हो चुकी है, जिसको हमने लगभग ढाई मिनट चलाया, लेकिन ये 24 डिग्री सेल्सियस से ऊपर बिल्कुल भी नहीं बढ़ी। अभी आपको हमारी सेकंड एलईडी आ चुकी है, जो कि वन वॉट व्हाइट कलर में है। आप डार्क में देख ही सकते हैं कि कितनी ब्राइट जल रही है। इस एलईडी को भी लगभग हमने ढाई मिनट चलाया, लेकिन ये भी 24 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर मेंटेन करके रखी। अभी तक हमने जितना भी टेम्परेचर नोट किया है वो आपका हीट सिंक प्लेट के साथ नोट किया है, इसीलिए मेंटेन है। अब आपकी थ्री वॉट की ग्रीन कलर की एलईडी आ चुकी है। अब आप इसका टेम्परेचर देखिए एक बारी, ये थ्री वॉट की है और आप इसकी ब्राइटनेस देख सकते हैं डार्क में कितनी ज्यादा है। अब आप एक बार इसका वो टेम्परेचर देखिए, पहले ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस, उसके बाद ट्वेंटी सिक्स, उसके बाद ट्वेंटी सेवन और लगभग ट्वेंटी एट में आने के बाद ये स्टॉप हो जाता। तो ये बाकी दो एलईडीज के मुकाबले चार डिग्री सेल्सियस ज्यादा टेम्परेचर रहा, लेकिन ये बिल्कुल भी गर्म महसूस नहीं हो रही। अब हम टेम्परेचर नोट करेंगे LED लाइट्स का बिना हीट सिंक प्लेट के साथ। तो सबसे पहले जहाँ आपको हम लोग हीट सिंक प्लेट लगाते हैं वहाँ आपको डिजिटल थर्मोमीटर की एल्यूमिनियम रॉड लगा देंगे। उसके बाद 24 डिग्री सेल्सियस से स्टार्ट करेंगे और लगभग 3.5 मिनट तक देखेंगे कितने कितना टेम्परेचर बढ़ रहा है इनका। और आप ब्राइटनेस देख ही सकते हैं कि ब्राइटनेस सेम ही रहेगी इनकी। और आप ब्लू कलर की एलईडी को देख ही सकते हैं जो कि 0.3 वॉट की है, वो 26 डिग्री सेल्सियस तक पहुंची बिना हीट सिंक प्लेट के साथ। और बात करें हीट सिंक प्लेट के साथ तो ये 24 डिग्री सेल्सियस पे कांस्टेंट थी। अब हमारी सेकंड एलईडी आ चुकी है जो कि वन वॉट की है और व्हाइट कलर में ग्लो करती है। इसका टेम्परेचर भी लगभग आपका ब्लू कलर वाली एलईडी के आसपास ही जाएगा। तो लगभग तीन से चार मिनट जलाने के बाद भी इसका टेम्परेचर 26.5 डिग्री सेल्सियस ही रहा, तो इसका टेम्परेचर ब्लू कलर वाली एलईडी के आसपास ही रहा। गाइज अब आ चुकी है हमारी लास्ट एलईडी जो कि 3 वॉट की है, ग्रीन कलर में ग्लो करती है और आप इसकी ब्राइटनेस देख ही सकते हैं कितनी ज़्यादा है। इसको भी हम लोग लगभग 4 मिनट तक ग्लो करके देखेंगे कि इसका टेम्परेचर कितना जाता है। सो फ्रेंड्स, इस एलईडी को हमने लगभग 5 मिनट तक जलाया है क्योंकि हमको इसका हाईएस्ट टेम्परेचर देखना था जो कि आपका 30.3 डिग्री सेल्सियस आया, जो कि अभी तक का हाईएस्ट था। और हाथ में फील करने में थोड़ा बहुत गर्म फील हो रहा था, लेकिन उतना भी ज़्यादा गर्म नहीं था। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना और जैसी और वीडियोस ना मिस करने के लिए हमारे चैनल के बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। Thank you for watching.